श्री दुर्गाय नम्हा चंद्रमा और अगनी यही तीन उनके नेत्र हैं तथा वे अपने मनोहर हातों में धनुषबान, अंकुष, पाश और शूल धारन किये हुए हैं। रिशी कहते हैं, राजन अपने प्राणों के समान प्यारे भाई निशुम्ब को मारा गया देख, तता सारी सेना का संघार होता जान, शुम्ब ने कुपित होकर कहा। दुष्ट दुर्गे, तु बल के अभिवान में आकर जुन मुन का घमन ना दिखा, तु बड़ी मानेनी बनी हुई है, किन तु दूसरी इस्तियों के बल का सहारा लेकर लड़ती है। तब देवी बोली, ओ दुष्ट, मैं अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरी कौन है, देख, ये मेरी ही विभूतियां है, अता मुझ में ही प्रवेश कर रही है। तदंतर, ब्रह्मानी आदिसमस्देवियां अंबिका देवी के शरीर में लीन हो गई, उस समय केवल अंबिका देवी ही रह गई। मैं अपनी एश्वरे शक्ती से अनेक रूपों में यहां उपस्तित हुई थी, उन सब रूपों को मैंने समेट लिया, अब मैं अकेली ही युद में खड़ी हूँ, तुम भी इस्थिर हो आओ। रिशी कहते हैं, तदंतर देवी और शुम्ब दोनों में सब देवताओं तथा दानवों के देखते देखते बहंकर युद छड़ गया, बानों की वर्षा तथा तीखे शस्त्रों और दारुन अस्त्रों के प्रहार के कारण उन दोनों का युद सब लोगों के रिए द्वारा काट डाला, इस प्रकार शुम्ब ने भी जो दिव्वे अस्तर चलाए, उन्हें पर मेश्री ने भयंकर हुंकार शब्द के उचारन आदी द्वारा खिलवार में ही नश्ट कर डाला, तब उस असुर ने सेकडों बानों से देवी को आचिद्दित कर दिया, यह द गिराया, ततपश्चात द्यत्यों के स्वामी शुम्ब ने सो चांद वाली चमकती हुई ढाल और तलवार हात में ले उस समय देवी पर वाद धावा किया, उसके आते ही चंडिकाने अपने धनुष से छोड़े हुए तीखे बानों द्वारा, उसकी सूरे किर्णों के समान उज्वल धाल और तलवार को तुरंद काट दिया, फिर उस दैते के घोड़े और सार्थी मारे गए, धनुष तो पहले ही कट चुका था, अब उसने अंबिका को मारने के लिए उद्यत हो भेंकर मुदगर हात में लिया, उसे आते देख देवी ने अपने तीख्षन बानो से उसका मुदगर भी काट डाला, तिस पर वै असुर मुक्का तान कर बड़े वेख से देवी की ओर चुपटा, उस दैते राज ने देवी की छाती में मुक्का मारा, तब उन देवी ने भी उसकी छाती में एक चाटा जड़ दिया, देवी का थपड़ खाकर दैते राज शुम पृत्वी पर गिर पड़ा, किन्तु पुना सहसा पूर्वता उठकर खड़ा हो गया, फिर वै उचला और देवी को उपर ले जाकर अकाश में खड़ा हो गया, तब चंडी का अकाश में भी बिना किसी अधार के ही शुम के साथ युद करने लगी, उस समय दैते और चंडी का का अकाश में एक दूसरे से लड़ने लगे, उनका वहय युद पहले सिद्र और मुनियों को विस्मे में डालने वाला हुआ, फिर अंबिका ने शुम के साथ बहुत देर तक युद करने के पश्चात उसे उठा कर गुमाया और पृत्वी पर पटक दिया, पटक शोल से उसकी छाती छेद कर उसे पृत्वी पर गिरा दिया, देवी के शूल की धार से घायल होने पर उसके प्रान पखेरों उड़ गए और वह समुद्रों, दीपों तथा परवतों सहित समूची पृत्वी को कापाता हुआ भूमी पर गिर पड़ा, तदंतर उस दुरात के मारे जाने पर नदिया भी ठीक मार्क से बहने लगी, उस समय शुम्प की मृत्यों के बाद संपून देवताओं का हिर्दय हर्ष से भर गया और गंधर्वन मधूर गीत गाने लगे, दूसरे गंधर्व बाज़ा बजाने लगे और अपसराय नाचने लगी, पवित्र व परकंडे पुराण में सावनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महत्यम में शुम्बवद नामक दस्वा अध्याय यहां पूरा होता है। टाकि माद दुर्गा की आप पर हमेशा किर्पा बनी रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।